चलिए अगला फीडबैक देखते हैं हम लोग।
हेलो सर, मेरा नाम विशाल मेवाड़ा है, मैं मध्य प्रदेश भोपाल से बिलोंग करता हूँ और मेरी ये जर्नी स्टार्ट हुई है बेसिकली मैं एक स्टूडेंट ही था नॉर्मली। मेरे को जो एक स्टूडेंट को पता होता है, जैसे आज की नई जनरेशन के के ये लैपटॉप होता है, इसके ये कंपोनेंट है, तो बेसिकली मेरा एक इंटरेस्ट जागा कि मेरे को इस आईटी फील्ड में उतरना है। तो मैंने जब ये कंपोनेंट्स वगैरह इनको देखा तो कार्ड लेवल थोड़ा बहुत जाना, फिर मैंने इसका इंटरेस्ट जगाया कि मैं कैपेबल हूँ तो chiplevel कर सकता हूँ। तो फिर मैंने ए, लोगों से जानकारी ली, जो कार्ड लेवल करते थे उनसे पूछा, तो उन्होंने बोला बेसिकली इस चीज़ की एक प्रॉपर ट्रेनिंग होती है। तो मैं फिर ट्रेनिंग के लिए एक प्रॉपर पाथ और जगह ढूंढ रहा था कि कहाँ मेरे को पढ़ाई के तरीके से एज अ गाइडेंस, क्योंकि हम सब स्टूडेंट होते हैं तो हमारी बेसिकली बचपन से आदत होती है कि किसी चीज़ को एक प्रॉपर तरीके से जानना और प्रॉपर तरीके से सीखना, तभी उसकी अंडरस्टैंडिंग हमारे अंदर उसकी आ पाती है। तो धीरे धीरे लोगों से पूछा, नॉलेज जुटाया। फिर एक बार हम इससे छः महीने पहले हम दिल्ली वॉकअप के लिए आए एज ए इंस्टीट्यूट की जानकारी लेने। तो ऐसे ही मैं एक दिन यूट्यूब से सर्च कर रहा था, तो सर का कांटेक्ट मिला, सर से आगे कांटेक्ट किया। तो वो होता है ना कि किसी के बोलने के तरीके से ही और एज आ एक्सप्लेनेशन के तरीके से ही आपको पता लग जाता है कि how he can, how he can give you और how he will teach you, you can get by his nature और by the way he explain you. तो वो चीज़ जब मैंने देखा तो सर का बड़ा अच्छा लगा। उसके बाद मैंने सर का ट्रेनिंग मॉड्यूल ज्वाइन किया और छः महीने पहले जो मेरी कंडीशन थी और आज के कंपैरिजन में काफ़ी बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हो कि हाँ कॉन्फिडेंस भी है और बहुत ज़्यादा चेंजेस भी आए।
तो जैसा आयुष आपने बताया कि आप एज ए स्टूडेंट थे और आप फिर अरे वही यार एक ही आदमी है तो।
मेरा नाम विशाल है सर।
ठीक है, जैसा विशाल आपने बताया कि आप एज ए स्टूडेंट थे और आपने एज ए इसको अपना जो आगे का स्कोप है वो इसमें तराशना चाहा कि मैं laptop repairing फील्ड में उतरना चाहता हूँ, ठीक है, तो उस पर आपने रिसर्च किया। तो एज अ जो बिल्कुल फ्रेशर हैं, जो उनको लगता ही नहीं है, अभी कुछ भी नहीं पता है A B C D laptop repairing के बारे में, उनको अभी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि हम सीख पाएंगे या नहीं सीख पाएंगे, laptop repairing में आना चाहिए नहीं आना चाहिए, laptop repairing अब होगा भी या आगे फ्यूचर है या नहीं है, तो ऐसे स्टूडेंट को आप क्या सजेस्ट करेंगे, क्योंकि आप इस, इसी कंडीशन से आए हैं यहाँ हमारे पास सीखने के लिए। तो एज ए स्टूडेंट बहुत सारे हैं जो यूट्यूब पर सर्च करते रहते हैं कि क्या हम सीख पाएंगे नहीं सीख पाएंगे, तो आपका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस जो यहाँ पर रहा है उसके बनिस्बत आप क्या बताना चाहेंगे ऐसे स्टूडेंट को जो बिल्कुल फ्रेशर हैं और वो चाहते हैं laptop repairing सीखना?
To be very very honest मतलब किसी भी चीज़ को जैसे uh, उसका एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है तो you will get the environment here. यहाँ पे जब आप सर को रिपेयर करते हुए देखोगे, वो पूरा जब वो आपको एनवायरनमेंट मिलेगा तो बेसिक आपके अंदर कॉन्फिडेंस जो है वो धीरे धीरे डेवलप होने लगेगा। आपको प्रॉपर ट्रेनिंग के लिए एक सेटअप दिया जाएगा तो उस पर जब आप किसी चीज़ को कंटिन्यूसली छः महीने तक विद द गाइडेंस देखोगे तो आपके अंदर एक अंडरस्टैंडिंग बन ही जाएगी और डेफिनेटली आपको जब किसी भी चीज़ को आप अगर पढ़ोगे तो आप उसे समझोगे। तो यहाँ पे प्रॉपर ट्रेनिंग में भी आपको कंपोनेंट्स का रिप्लेसमेंट, कंपोनेंट्स का आ, उसका वर्क, वर्किंग प्रोसेस, सब चीज़ का डिटेल एक्सप्लेनेशन मिलेगा तो डेफिनेटली आप उसे रिपेयर कर ही लोगे और स्टार्टिंग में जो हेजिटेशन होती है वो यहाँ के कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी।
ठीक है, तो जैसा हम लोग जब आप हमारे पास आते हैं इंक्वायरी करने के लिए तो हम आपसे बताते हैं कि थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों चीज़ का बैलेंस होगा। तो जो आपने एक्सपेक्ट किया था कि थ्योरी प्रैक्टिकल बैलेंस होगा, वो उस उस पर क्या कमिटमेंट हमारा पूरा हुआ या नहीं हुआ है?
जैसा सर ने पहले बोला था कि, कि उसकी किसी भी चीज़ मतलब उसकी थ्योरी और फिर देन प्रैक्टिकल, तो थ्योरी से स्टार्ट किया जाएगा जब फिर आपको प्रैक्टिकल बताया जाएगा कि हाँ इस तरीके से ये चीज़ें वर्क करती है, क्योंकि without theory you can't get the practical. तो थ्योरी के बाद जब वो प्रैक्टिकल तो आपकी अंडरस्टैंडिंग और बढ़ जाती है, तो वो सब बताई गई है यहाँ पे।
ठीक है, तो तो हम लोग अगले स्टूडेंट का फीडबैक देखते हैं। बाकी देखिए वो क्या बताते हैं अपने laptop repairing के एक्सपीरियंस के बारे में।
हेलो सर, मेरा नाम यूसुफ है, मैं शिलोंग मेघालय से हूँ। मैं कार्ड लेवल करता था थोड़ा थोड़ा, लेकिन थोड़ा क्या बोलेंगे उसको उसको खाली खोलना ही पैक करना बोलेंगे। मेरा हाल ये था कि सर मैं तो motherboard देख के डर जाता था, हाथ से छूता तक नहीं था। लेकिन मैंने सोचा कि नहीं, इस लेवल में कुछ आगे भी करना चाहिए। तो मैंने सर्च किया, पापा को बोला, तो पापा ने जो भी दिल्ली में थे उनके फ्रेंड्स उनको बोला, तो ढूंढते ढूंढते सर मिले, नासिर सर, दिलदार सर। तो यहाँ पे आने के बाद मैं तो आने से पहले भी सोच रहा था कि मैं कुछ कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा यहाँ पे जाके, मतलब इतना डरा हुआ था कि समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूँगा। लेकिन यहाँ पे आने के बाद जब सर ने बताया, थ्योरी प्रैक्टिकल ये सब कुछ देख के जब किया, समझा, तो अब कॉन्फिडेंस है कि अब कोई भी बोर्ड आ सके तो मैं कर सकता हूँ, कोई भी बोर्ड आए अगर मेरे पास।
ठीक है, तो ये हमारे नॉर्थ ईस्ट के बहुत होनहार स्टूडेंट मोहम्मद यूसुफ, बहुत उम्मीद है इनसे Laptex को, और हम सबको उम्मीद है कि ये अच्छा करेंगे आगे। तो ये बताइए कि आपने आपके पापा के थ्रू यहाँ पता चला कि यहाँ laptop repairing institute दिल्ली में कौन अच्छा अच्छा है, तो आपने मतलब भेज के पता करवाया, यूट्यूब पे सर्च नहीं किया था आपने?
तो बहुत सारे मीडियम हो सकते हैं हमारे त, हमारे हमारे पास पहुंचने के। आप किसी यहाँ पर इंक्वायरी भी करवा सकते हैं। बाकी मैक्सिमम लोग जो है वो यूट्यूब के थ्रू ही आते हैं, इसलिए आपको वीडियो भी ये यूट्यूब पे ही मिल रहा है, फीडबैक वीडियो, ताकि जिन्हें कुछ क्वेरीज हो, क्योंकि देखिए कोई भी इंस्टीट्यूट है वो अपने बारे में अच्छा ही बोलेगा, वो बुरा तो बोलेगा नहीं, क्योंकि उसको दुकान चलानी है अपनी। तो एक्चुअल फीडबैक जो है वही देगा जो यहाँ से सीख के जा रहा है, क्योंकि उसने अपने पैसे लगाए हैं, अपना टाइम लगाया है, तो वो उसको कहीं किसी के बहकावे में आगे नहीं बोलेगा, ठीक है। तो इसीलिए स्टूडेंट का फीडबैक लिया जाता है। इसलिए हमने छः महीने पहले बिफोर भी वीडियो बनाया हुआ है ताकि आपको पता चले कि क्या इंप्रूवमेंट हुआ है। पहले इन्हें आरटीसी सेक्शन नहीं पता था, बोर्ड का नंबर क्या होता है, एल नंबर क्या होता है, कितने टाइप का बोर्ड होता है, किस किस कंपनी का बोर्ड होता है, मैन्युफैक्चरर कौन कौन होता है, कॉम्पाल क्वांटा, ये सब कुछ नहीं पता था। अब वो बायोस पासवर्ड और ऑन होके ऑफ होना और डीएसओ और आरटीसी सेक्शन की बात कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली है कि आप समझ समझ चुके होंगे कि इनका इम्प्रूवमेंट कहाँ से कहाँ हुआ है, ठीक है। बाकी इन इस ये बैच ऐसा है इसमें हमने बहुत ज़्यादा मेहनत की है बनिस्बत और बैचों के अलावा, ठीक है। आइए और दूसरा वीडियो फीडबैक का देखते हैं।
हेलो, मेरा नाम आसिफ अहमद है और मैं कर्नाटक से हूँ। मैं सेल्स सर्विस में 10-12 साल से हूँ इस फील्ड में, लेकिन chiplevel मेरा ज़ीरो था। मैं तो जानता भी नहीं था कि करते कैसे हैं ये सब। तो या मैंने मैं मुझे बहुत शौक था सीखने का chiplevel. फिर मैंने ढूंढना शुरू किया, देखना शुरू किया, बहुत सारे वीडियोस देखे यूट्यूब पे, बहुत सारे चैनल्स को देखा, अ, लेकिन मुझे सिर्फ अच्छा मतलब समझ में जो आया वो Laptex के वीडियोस थे, ताकि मैं आ, मुझे तो सारे अच्छे वीडियो ही लगते थे, लेकिन समझ में जो आए वो Laptex के नासिर सर के और दिलदार सर के ही थे। तो ये सोच के मैं आ, आया यहाँ पे सीखने लगा। तो अब अब जाके कॉन्फिडेंस आया कि अब मैं शायद कर सकता हूँ।
तो ये हमारे आसिफ भाई हैं जो साउथ से हैं, तो ऑल ओवर इंडिया से लोग यहाँ पे आए हैं। और इनका मैं मैंने भी इनको देखा तो इनके समझने की सलाहियत अच्छी थी, लेकिन कंसेप्ट क्लियर नहीं था। इन्होंने काफ़ी अच्छा अपनी ग्रेजुएशन भी अच्छी इससे की है, टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं। तो अलग-अलग बैकग्राउंड के लोग भी यहाँ पे आते हैं और हमें ये मतलब नहीं होता कि किसका बैकग्राउंड क्या है। हम स्टार्ट स्क्रैच से ही करते हैं, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से। किसका लेवल क्या है उसे मतलब नहीं है, क्योंकि सभी अलग-अलग लेवल के होते हैं। तो अगर हम उनके लेवल से पढ़ाने लगे, उनके लेवल से पढ़ाने लगे, तो फिर वो मैचअप नहीं हो पाएगा सबका, और वो एक्सपीरियंस जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो स्टार्ट जो है वो स्क्रैच से ही होता है। तो आप ये खुद बताएंगे बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट किया गया था, नहीं किया गया था। रजिस्टर से हमने स्टार्ट किया था और अभी सीपीयू पे हम लोग घूम रहे हैं, ठीक है। तो उनसे सुन लीजिए कि यार मैं जो बोल रहा हूँ वो सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ।
हाँ, basic कंपोनेंट से शुरू किया गया था। मतलब जैसे आ, किसी लैंग्वेज को सीखना हो तो ए बी सी डी जैसे शुरू होती है वैसे ए बी सी डी, उसके बाद सेंटेंस बनाना, उसके बाद ग्रामर। तो ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप हम सीखते गए। पहले ए बी सी डी जैसे रजिस्टर, कैपेसिटर, ट्रांसिस्टर, बीजेटी, मॉस्फेट जो है सारे, ये कैसे काम करेंगी, ये सब पहले हमने ये सीखा। ये ए बी सी डी थी। तो उसके बाद हमने सेंटेंस बनाना सीखा, मतलब कैसे पढ़ते हैं स्कीमेटिक को, कैसे switching होगी। और उसके बाद बोर्ड, बोर्ड तो हम छूने से भी डरते थे पहले, लेकिन अब अभी इतना कॉन्फिडेंस है कि हम बना लेते हैं आराम से। Thank you.
तो दोस्तों, जैसा आपने देखा कि ये हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो भी बैच ख़त्म हुआ है ये हमारा ऑफलाइन, और सबका feedback one by one video आया है, आप देखे होंगे ज़रूर। इस वीडियो के माध्यम से हम ये बताना चाहते हैं कि यहाँ पर हम क्या सिखाते हैं और क्या आप जो एक्सपेक्टेशन लेके आते हैं वो एक्सपेक्टेशन पूरी होगी या नहीं होगी, वो तो आप ही बताएंगे जैसे ये लोग बता रहे हैं। और दूसरी इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारा साल में सिर्फ दो बैच होता है और एक बैच में दस स्टूडेंट्स होते हैं और उसकी प्री बुकिंग होती है एक महीने एक मंथ पहले। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आपकी बहुत ज़्यादा क्वेरी आती है हमारे पास कि फ़ोन, कभी हम लोग बिजी होते हैं, फ़ोन नहीं उठा पाते हैं, मैसेज नहीं कर पाते व्हाट्सएप पे, या कॉल नहीं ले पाते हैं। तो ये आप माइंड सेट करके रखिए कि जब भी बैच होगा वो एक महीने पहले बुकिंग होगी उसकी, उसके लिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर लेंगे। और साल में दो ही बैच होगा, तो अकॉर्डिंगली आप प्लान कर लेंगे किस बैच में आपको ज्वाइन करना है। तो ये था फीडबैक वीडियो हमारा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए और शेयर करते रहिए, ताकि जो और लोग हैं, जो रिक्वायर्ड लोग हैं, जिन्हें ज़रूरत है इसकी कि हमें laptop repairing सीखना है और वो दूसरी जगह सीख रहे हैं जहाँ पर उनका टाइम वेस्ट हो रहा है, पैसा भी वेस्ट हो रहा है। पैसा वेस्ट होना अनदर थिंग, टाइम वेस्ट हो रहा है जो कि वापस नहीं आता है। पैसा आप कमा लेंगे, टाइम नहीं कमा सकते। तो टाइम वेस्ट ना हो, इसके लिए आप जो है इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करिए ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिले। अगर वो इंटरेस्टेड होंगे तो ज्वाइन करेंगे, नहीं होंगे तो जहां उनकी फ्रीक्वेंसी मैच करेगी वहां से ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.